हाय फ्रेंड्स, आज मैं लेके आई हूँ बीट की एक ऐसी रेसिपी जिसे आप एक बार खाएँगे तो भूल नहीं पाएँगे। बहुत ही मज़ेदार सी एक रेसिपी है और बस कुछ इंग्रेडिएंट्स में बन भी जाता है। तो आइए जानते हैं इसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए। तो इस मज़ेदार रेसिपी को बनाने के लिए हमने यहाँ पे ले लिए हैं एक मीडियम साइज़ के बीट और साथ ही में हमने यहाँ पे लिए हैं चना दाल। तो मैं यहाँ पे एक कप चना दाल ली हूँ जिसे तीन घंटे भीगने के लिए रख दी थी। भीगने के बाद ये देखिए कितना सुंदर फूल गया है और नरम भी हो गया है। तो चलिए अब इसे रख देते हैं साइड में, आ जाते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। अब हम लेंगे एक प्लेट और लेंगे बड़े मुंह वाला ग्रेटर। आप लोग छोटे मुंह वाले ग्रेटर से भी इसे बना सकते हैं। और फिर जो बीट हम लोग लिए थे उसका छिलका निकाल के अच्छी तरह से क्लीन करके इस ग्रेटर की मदद से इसे ग्रेट कर लेंगे। तो इस तरह से थोड़ी देर मेहनत के बाद बीट को हम अच्छी तरह से ग्रेट कर लिए हैं। तो देखिए कितना सुंदर बीट ग्रेट करके रेडी हो गया है। तो आइए अब आते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। अब ले लेंगे एक मिक्सी जार, इसमें ऐड कर देंगे भिगोया हुआ चना और साथ में थोड़ा सा पानी ऐड करके इसका एक पेस्ट रेडी कर लेंगे। ध्यान रखें पेस्ट को ज़्यादा पतला या गीला ना करें, ये थोड़ा सा मोटा ही दरदरा सा पेस्ट होगा। तो इस तरह से कुछ कंसिस्टेंसी होगा। तो यहाँ पे पेस्ट हमारा रेडी हो गया है। अब ले लेंगे एक बड़ा सा बोल जिसमें हम सारे चीज़ मिक्स करेंगे। तो चलिए यहाँ पे हम बड़ा सा बोल ले लिए हैं और यहाँ पे लिए हैं एक बॉयल आलू। अब एक ग्रेटर की मदद से आलू को ग्रेट कर लेंगे। आप लोग चाहे तो हाथों से भी इसे मैश कर सकते हैं, लेकिन ग्रेट करने से इसका कोई भी दाना नहीं रहेगा। तो अब आलू को ग्रेट करने के बाद चना का जो पेस्ट हम लोग रेडी करके रखे थे वो इसमें ऐड कर देंगे। तो सारे चना का पेस्ट हम लोग इसमें ऐड कर देंगे। ध्यान रखें चना हमेशा दरदरा सा पीसे तभी ये क्रिस्पी बनेगा। तो चना ऐड करने के बाद इसमें ऐड कर देंगे वन टीस्पून अदरक लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, आधा छोटे चम्मच जीरा, आधा छोटे चम्मच धनिया पाउडर। अब जो ग्रेटेड किया हुआ हम लोग का बीट है वो भी इसमें ऐड कर देंगे। एक मीडियम साइज़ के बीट में एक कप चना दाल काफ़ी है। तो यहाँ पे सारे बीट को हम ऐड कर देंगे और बीट ऐड करने के बाद ही हम इसमें ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार नमक। तो बस अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और लास्ट में एक और इंग्रेडिएंट्स इसमें ऐड करेंगे। तो चलिए पहले इसे हम मिक्स कर लेते हैं। तो इस तरह से हम हाथों की मदद से या स्पून की मदद से भी आप इसे मिक्स कर सकते हैं। तो ये अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब इसमें ऐड कर देंगे दो छोटे चम्मच चावल का आटा।
चावल का आटा ना हो तो इसमें आप ब्रेड क्रम्स भी ऐड कर सकते हैं। फ्रेंड, आज मैं इसी मिक्सचर से दो तरह की बीट की रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो पहले हम बनाएंगे बीट का कबाब। तो इसके लिए कबाब के शेप में हमें बीट को शेप दे देना है। तो थोड़ा-थोड़ा हम इससे मिक्सचर को लेंगे और हाथों की मदद से इसे गोल कर लेंगे और बस इसे प्रेस करके कबाब के शेप में आप इसे शेप दे दें। फ्रेंड, इसके अलावा भी बीट की हलवा की रेसिपी भी आप लोग के साथ शेयर कर चुकी हूँ। मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूँगी। आप लोग अगर मिस कर गए हैं तो उस लिंक को क्लिक करके उसे देख सकते हैं। फ्रेंड, हम सभी को पता है बीट हमारे हेल्थ के लिए कितना फ़ायदेमंद है। ये ब्लड बनाने में मदद करता है। तो जो बीट नहीं खाते हैं उसे इस तरह से बीट आप अगर खिलाएंगे तो हेल्प मिलेगा। तो लीजिए, इस तरह से सारे बीट को हम कबाब के शेप में शेप दे दिए हैं। अब है इसे फ्राई करने की बारी। आप इसे थोड़ा सा ऑयल में भी फ्राई कर सकते हैं या फिर डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे डीप फ्राई कर रही हूँ। तो कढ़ाई में ले ली हूँ रिफाइंड ऑयल। ऑयल गर्म हो जाए तो एक एक करके सारे कबाब को आप इसे छान लें। फ्रेंड, कबाब को फ्राई करने के समय तेल को अच्छी तरह से गर्म कर ले। उसके बाद गैस को लो फ्लेम में रख के इसे फ्राई करें। दो से तीन मिनट लो फ्लेम में फ्राई करने के बाद गैस का फ्लेम मीडियम में रख के सारे कबाब को फ्राई कर ले। एक साइड हो जाए तो दूसरे साइड भी इसी तरह से फ्राई कर ले। उसके बाद जब कलर इसका चेंज हो जाए, ये गोल्डन ब्राउन हो जाए तो एक एक करके सारे कबाब को आप निकाल लें। तो यहाँ पे हमारा कबाब अच्छी तरह से कलर आ गया है, अच्छी तरह से फ्राई भी हो गया है। तो एक एक करके सारे कबाब को हम निकाल लेते हैं और उसके बाद इसी ऑयल में हम रेडी करेंगे इसका दूसरा रेसिपी। तो अब मैं बीट का पकौड़ा बनाने वाली हूँ। तो छोटा-छोटा पकौड़ा के साइज में तेल में इसे डालते जाए और इस पकौड़ा को भी छानते समय गैस का फ्लेम पहले लो में इसे फ्राई करें, उसके बाद ही गैस का फ्लेम हाई टू मीडियम में रख के इसे फ्राई करें। गोल्डन ब्राउन हो जाने के बाद सारे पकौड़ों को आप निकाल लें। तो यहाँ पे पकौड़ा भी हमारा बन के रेडी हो गया है, अच्छी तरह से कलर भी आ गया है। तो चलिए अब इसे है निकालने की बारी और सर्व करने की बारी। फ्रेंड, ये बहुत ही मज़ेदार सी एक रेसिपी है, आप लोग इसे घर पे एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए इसे सर्व करते हैं। मैं यहाँ पे सॉस और कुछ प्याज और हरी मिर्च के साथ इसे सर्व की हूँ। इसके अलावा चाय के साथ भी आप इसे सर्व कर सकते हैं और इसके साथ आप पकौड़ा को भी ले सकते हैं। तो फ्रेंड, है ना बहुत ही मज़ेदार सी एक रेसिपी और दिखने में भी कितना यम्मी लग रहा है। तो आप लोग भी एक बार इसे घर पे ज़रूर ट्राई करें और अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें। Thank you.